नमस्कार मित्रों, मैं PRASHANT SRIVASTAVA आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Sri Prashant astrology में। मित्रों आइए जान लेते हैं कि कन्या राशि वालों के लिए 2021 का साल जो है वो कैसा रहेगा। तो मित्रों कन्या राशि वालों के लिए 2021 का साल की जो शुरुआत रहेगी वो थोड़ी सी दिक्कत वाली रहेगी, थोड़ी सी स्वास्थ्य संबंधी समस्या रहेगी, लेकिन छोटी मोटी दिक्कतों के बाद, छोटी मोटी समस्याओं के बाद भी एकाएक कहीं से लाभ की पूरी पूरी गुंजाइश है, एकाएक कहीं से लाभ मिलने का पूरा पूरा स्थिति बन रही है। लेकिन स्वास्थ्य संबंधी जो दिक्कतें हैं वो जो रहेंगी साल की शुरुआत में आपको आ, हो सकती हैं। किसी भी प्रकार की चोट चपेट, एक्सीडेंट, छोटी मोटी कोई दुर्घटना, ये सब सारी चीज़ें आपको हो सकती हैं। इसी के साथ साथ मित्रों अपने आप बच्चों के पक्ष से भी थोड़ा सा आप डिस्टर्ब हो सकते हैं, थोड़ी सी आपको जो है समस्या हो सकती है। थोड़ी सी समस्या नहीं भी होगी तो भी आप अपने दिमाग में समस्या बनाए रखेंगे बच्चों के प्रति, या ज़्यादा उनके प्रति ज़रूरत से ज़्यादा आप उनकी चिंता करेंगे, उनके बारे में सोच विचार करेंगे, तो ये आपको दिक्कत हो सकती है। इसी के साथ साथ मित्रों आप लोगों को कन्या राशि के जो लोग रहेंगे उन लोगों को आर्थिक रूप से साल की शुरुआत में व्यवस्थाएं बनी रहेंगी, लेकिन आप लोग भविष्य को लेकर चिंतित रहेंगे और आप लोगों को चिंतित रहना आवश्यक भी है, क्योंकि आने वाला जो समय रहेगा 2021 का सेकेंड हाफ, उसमें आप लोगों को आर्थिक रूप से दिक्कत हो सकती है। आर्थिक व्यवस्थाएं आपकी थोड़ा सा जो है इधर उधर हो सकती हैं, तो इसलिए आप लोगों का जो चिंतित होना है स्वाभाविक भी है, क्योंकि आप चीज़ों को समझ रहे हैं। लेकिन इस बात की पूरी पूरी वो आ, आप चिंता ना करिए कि अभी साल के शुरुआत में आपको आर्थिक रूप से दिक्कत नहीं आने वाली है। साल का जो शुरुआत रहेगा उसमें आपको आर्थिक रूप से समस्याएं नहीं आने वाली हैं। साल की शुरुआत में जो समस्याएं आएंगी वो आपको आएंगी शारीरिक रूप से, स्वास्थ्य के रूप से। तो इन समस्याओं को आपको देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, इनसे दो चार होना पड़ सकता है। जरूरी नहीं है कि होना ही हो, क्योंकि सबकी कुंडली में अलग-अलग स्थितियां होती हैं। इसी के साथ साथ मित्रों आप लोगों का आर्थिक पक्ष साल की शुरुआत में अच्छा रहेगा, लेकिन थोड़ा सा अपने पति से, पत्नी से, अगर आप पति हैं तो पत्नी से, अगर आप पत्नी हैं तो पति से थोड़ा मन मुटाव, थोड़ी झंझटबाजी, थोड़ी दिक्कत, थोड़ी समस्याएं, ये सारी चीज़ें भी साल के शुरुआत से लेके आपको फरवरी तक बनी रह सकती हैं। उसके बाद ये सारी चीज़ें, इन सारी चीज़ों में कमी आ जाएगी। लेकिन आर्थिक रूप से आपको अपने आप को बराबर चेक करते रहना चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि किसी भी प्रकार के एकाएक आए हुए धन को या एकाएक आए हुए लाभ को आप एक बार में खर्च मत करिएगा इस उम्मीद में कि अभी हमको फिर मिल जाएगा। थोड़ा सा जो भी आपके पास द्रव्य इकट्ठा होता है, जो भी आपको लाभ होता है, उसको आप बचाने की भी उसमें से कोशिश करिएगा, क्योंकि आपको लाभ तो होगा, अनएक्सपेक्टेड हो जाएगा, एकाएक आपको आर्थिक लाभ हो जाएगा या किसी अन्य तरीके से भी लाभ हो जाएगा, लेकिन उस लाभ को यूटिलाइज करना वो आपके लिए एक चैलेंज होगा। उसमें आपको थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए कि जो भी हो, ये कि बाद में आ जाएगा या बाद में फिर हम व्यवस्था कर लेंगे, ऐसा नहीं है। हो सकता है बाद में आप व्यवस्था ना हो तब आप क्या करेंगे। <laughs> तो इसलिए जो है आप जो भी लाभ हो उस लाभ को आप इस हिसाब से मैनेज करिए कि आने वाला समय जो है वो उस समय भी वो चीज़ जो है आपको काम दे। इसी के साथ साथ मित्रों, पति से, पत्नी से, ससुराल से थोड़ी सी शुरुआत के दो महीने आपको दिक्कत रहेगी। दिक्कत नहीं रहेगी, आप दिक्कत बनाए रखेंगे, कुछ ना कुछ आप आप लोगों का थोड़ा सा उन्नीस बीस चलता रहेगा मामला, लेकिन उसके बाद वाला जो समय आएगा, उसके बाद की जो स्थितियां आएंगी उसमें फिर आपका ये जो आपकी ये समस्या है इसमें भी आपको रिलीफ मिलेगा, राहत मिलेगी। इसी के साथ साथ मित्रों एक चीज़ और हो सकता है कि आपको आपके जो सेकेंड हाफ वाला पीरियड है, जो उसमें आपके पति है या पत्नी है, उनको सेकेंड हाफ में तकलीफ हो सकती है, दिक्कत हो सकती है, स्वास्थ्य संबंधी कुछ समस्याएं आ सकती हैं। तो उस चीज़ को भी आपको देखकर चलना होगा, उस चीज़ को भी आपको मैनेज करना होगा कि किसी भी प्रकार से किसी भी स्थिति से पहले से निपटने के लिए, अगर उनका स्वास्थ्य खराब है आपके पति का या पत्नी का, अगर आप पति हैं तो आपकी पत्नी का, अगर आप पत्नी हैं तो आपके पति का, अगर स्वास्थ्य या जो कोई बीमारियां एग्जिस्टिंग जो भी आपकी प्रॉब्लम है उसको बराबर चेक करते रहिए, क्योंकि जो सेकेंड हाफ का टाइम आने वाला है अगस्त के बाद, उसमें आपका अगस्त से दिक्कत आ सकती है। आपके पति या पत्नी को स्वास्थ्य संबंधी दिक्कत आ सकती है, उनका लोन संबंधी दिक्कत आ सकती है, उनका थोड़ा सा आर्थिक पक्ष जो हो, हो सकता है, उनको कहीं से उधार उधार लेने की भी स्थिति बन सकती है। तो अगस्त के बाद इस चीज़ के लिए थोड़ा सा आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। इसी के साथ साथ मित्रों, अगर आपके कन्या राशि के जो लोग हैं वो व्यवसाय में अपने या अपने जो भी उनका जो काम है, जो भी उसमें नौकरी है, जो भी उनका बिजनेस है, उसमें इस दौरान पिछले आ, कुछ दिनों से वो थोड़ा सा ढीले ढाले हैं, उनका रवैया जो है इस दौरान जो है वो थोड़ा सा ढीला ढाला बना हुआ है। और मित्रों, आप लोगों को ये जान के अच्छा नहीं लगेगा कि अभी आपका ये जो ढीला ढाला वाला रवैया है ये लगभग मार्च तक बना भी रहेगा। मार्च के बाद आप एक्टिव होंगे, मार्च या अप्रैल के बाद आप जो है एक्टिव होंगे। आप कर्म क्षेत्र में अपने फिर कायदे से जो भी आपका है, नौकरी है, व्यवसाय है, बिजनेस है, जो कुछ भी है, तो आपको अभी एक्टिव होने में दो तीन महीने और टाइम लगने वाला है। लेकिन जब आप एक्टिव हो जाएंगे तो अच्छे से एक्टिव हो जाएंगे, फिर आप बहुत मेहनत करेंगे, क्योंकि फिर आपके सामने लक्ष्य ये भी रहेगा कि हाँ, आगे की व्यवस्थाएं हमको बना के चलनी है। तो अप्रैल, मार्च के बाद अप्रैल से आप ये मान के चलिए कि आप अपने कर्म क्षेत्र में, जिसको कि आपने ढीला छोड़ रखा है अभी, उसमें भी आप एक्टिव होने वाले हैं अप्रैल से। मित्रों, कन्या राशि वालों के लिए 2021 साल काफ़ी चैलेंजिंग साल रहने वाला है। उसमें सबसे बड़ी जो समस्या रहेगी कन्या राशि वालों के लिए, वह रहेगी उनके आलस को लेकर और उनके धीरे धीरे या स्लो डायरेक्शन में, स्लो स्पीड से काम करने के तरीके को लेकर। तो इसलिए आपको अलर्ट होने की आवश्यकता है, तेज़ी से अपने लक्ष्य की ओर बढ़ने की आवश्यकता है, जिससे समय से चीज़ों को पूरा किया जा सके। एक चीज़ ये रहेगी कि कन्या राशि वालों के लिए जो दो हज़ार इक्कीस वर्ष रहेगा, शादी विवाह और प्रेम romance, इन सब चीज़ों के लिए थोड़ा सा कम अच्छा रहने वाला है। इन सब चीज़ों के लिए थोड़ी सी गुंजाइश दो हज़ार इक्कीस में इन लोगों के लिए कम रहेगी, इसलिए निराश होने की ज़रूरत नहीं है। 2021 का जो फिर सेकेंड हाफ आएगा उसमें स्थितियां थोड़ी सी इम्प्रूव हो जाएंगी, थोड़ी सी बेहतर हो जाएंगी। लेकिन शुरुआत में जो है 2021 का जो पीरियड रहेगा उसमें आपको थोड़ा सा दिक्कत आएगी इस सब चीज़ों में भी, शादी विवाह या अपने पति पत्नी के संबंधों या ससुराल से संबंधों, इन सब चीज़ों में थोड़ी सी समस्या आ सकती है। तो मित्रों, कुल मिला के 2021 औसत से अच्छा कन्या राशि वालों के लिए रहने वाला है। बस आपको आलस छोड़कर जुट जाना होगा। इसी के साथ मित्रों, इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।